नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो आज हम रिव्यू करने वाले हैं Maruti Suzuki Dzire VXi का, जो हाल ही में फेसलिफ्ट हुई है। इसी का रिव्यू करेंगे इस वीडियो में, जानेंगे इसके फीचर्स और ऑन रोड प्राइस के बारे में। तो पूरा डिटेल रिव्यू है, शुरू से आखिरी तक देखिएगा ये वीडियो, तो जान जाएंगे आप इसके फीचर्स और ऑन रोड प्राइस के बारे में। अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो इसमें आपको टू ईयर की वारंटी मिलती है चालीस हज़ार किलोमीटर पे। फ्रंट में आपको हाइलोजन हेडलैम्प दिए गए हैं, साथ में इंडिकेटर, फॉग लैम्प नहीं मिलते, कंपनी फिटेड, आफ्टर मार्केट आप लगवा सकते हैं। साइडों में क्रोम फिनिश दी गई है, एस का मोनोग्राम क्रोम फिनिश के साथ दिया गया है इसमें। तो बम्पर पूरा नया कर दिया गया है, पुरानी वाली डिज़ायर से पूरा चेंज है बम्पर। तो इसमें आपको सिल्वर व्हील कवर दिए गए हैं, जिनका साइज़ है चौदह इंचज़ के ट्यूबलेस रेडियल टायर मिलते हैं आपको इसमें। ये साइड प्रोफाइल देख रहे हैं आप गाड़ी के, साइड प्रोफाइल से बहुत ही बढ़िया लुक है गाड़ी का देखने में। बात करेंगे इसके डायमेंशन की, तो इसमें आपको उनतालीस सौ पचानवे एम एम की इसकी लेंथ है, विड्थ है सत्रह सौ पैंतीस एम एम की और हाइट है पंद्रह सौ पंद्रह एम एम की। व्हील बेस है इसका चौबीस सौ पचास एम एम का। बात करेंगे ग्राउंड क्लियरेंस की, तो वन सिक्सटी थ्री एम एम की इसकी ग्राउंड क्लियरेंस है। टर्निंग रेडियस है फोर पॉइंट एट मीटर का टर्निंग रेडियस है इसका। कर्व वेट है आठ सौ साठ के जी का इसका कर्व वेट है। बात करेंगे अब इसके सस्पेंशनों की, तो इसमें आपको front suspension MacPherson strut type दिए गए हैं। रियर सस्पेंशन आपको टॉरिजन बीम टाइप मिलेंगे रियर सस्पेंशन। और बात करेंगे अब इसके माइलेज की, तो इसमें आपको पहले 21 के एम पी एल की माइलेज मिलती थी, जो कि काफ़ी कम थी। अब आपको 24 के एम पी एल की माइलेज मिलेगी, जो कि कंपनी क्लेम करती है। मिरर पे टर्न इंडिकेटर दिए गए हैं। डोर हैंडल आपको बॉडी कलर ही दिया गया है इसमें, चारों डोर हैंडल बॉडी कलर मिलते हैं। ये रियर प्रोफाइल देख रहे हैं आप गाड़ी की, रियर प्रोफाइल से बहुत ही बढ़िया लुक है गाड़ी का देखने में। रियर में आपको रूफ पे एंटीना दिया गया है और साथ में ही हाई माउंट स्टॉप लैंप दिए गए हैं। डिज़ायर की बैजिंग दी गई है क्रोम फिनिश के साथ। बैक डोर पे क्रोम की गार्निश मिलेगी, इसका मोनोग्राम क्रोम फिनिश के साथ दिया गया है इसमें देखिए। और इसमें आपको एलईडी टेल लैंप दिए गए हैं और चार पार्किंग सेंसर मिलते हैं आपको दो रिफ्लेक्टर के साथ। चार पार्किंग सेंसर, दो रिफ्लेक्टर मिलते हैं रियर के बम्परों पे। रियर प्रोफाइल भी आपने देख ली। ये दूसरी साइड की प्रोफाइल देख रहे हैं आप गाड़ी की। दूसरी साइड से बहुत ही बढ़िया लुक है गाड़ी का देखने में। यहाँ से आप फ्यूल भरवाएंगे और फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको सैंतीस लीटर की दी गई है फ्यूल टैंक कैपेसिटी।
बात करेंगे अब इसके price की तो इसका जो ऑन रोड price है वो जान लेते हैं। तो इसका ऑन रोड price है सात लाख चौंसठ हज़ार सात सौ बावन। इसका ऑन रोड price है। मैनुअल का price है ये, दिल्ली का price है। अगर आप मैनुअल लेते हैं, ऑटोमेटिक लेते हैं वी एक्स आई में, तो उसका price है आठ लाख बाईस हज़ार तीन सौ चौंतीस। तो दोनों गाड़ियों का price मैंने आपको बता दिया, मैनुअल और ऑटोमेटिक। अगर आप लेते हैं तो दोनों का price मैंने आपको बता ही दिया है। बात करेंगे कलर वेरिएंट की, तो छः कलर वेरिएंट में अवेलेबल है गाड़ी, जिसमें पहला है प्रीमियम सिल्वर, दूसरा है श्राउडेड ब्राउन, तीसरा है पैरेलल आर्टिक वाइट, चौथा है ऑक्सफोर्ड ब्लू, पांचवा मैग्मा ग्रे, छठा है ग्लेनेट रेड। तो ये छः कलर वेरिएंट में अवेलेबल है गाड़ी। बात करेंगे इसके सेफ्टी features की, तो इसमें आपको डुअल एयरबैग दिए गए हैं, A B S with E B D, brake assist, engine immobiliser, child safety lock. आपको रियर के दोनों ही डोरों पे आपको चाइल्ड सेफ्टी लॉक मिलेगा रियर के डोरों में। और इसमें आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर भी दिया गया है, जो कि स्टैंडर्ड कर दिया गया है रिवर्स पार्किंग सेंसर। इसका बेस वेरिएंट भी लेते हैं तब भी आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर मिलेगा। और front seat belt reminder, driver side को driver side, speed alert system, तो ये सारे सेफ्टी features इसमें दिए गए हैं कंपनी फिटेड, जो मैंने आपको बताए। अगर आप जेड एक्स आई गाड़ी लेते हैं तो उसमें आपको अलाई व्हील मिलते हैं, और अगर आप जेड एक्स आई प्लस लेते हैं तो इसमें आपको डुअल टोन में मिलते हैं, अलाई व्हील मिलेंगे उसमें भी, लेकिन डुअल टोन में मिलते हैं अलाई व्हील, जो देखने में और भी बढ़िया लुक देते हैं। तो जेड एक्स आई या जेड एक्स आई प्लस लेते हैं तो उसमें क्या है कि आपको पुराने वाले ही अलाई व्हील दिए गए हैं, नए अलाई व्हील नहीं मिलेंगे। तो व्हीलों में कोई चेंजेस नहीं किया गया है। अगर आप, अ, पुरानी अगर आप डिज़ायर लेते हैं या फेसलिफ्ट लेते हैं तो व्हीलों में कोई चेंजेस नहीं किए गए हैं, और ना ही इसके लेंथ विड्थ हाइट में कोई चेंजेस मिलेंगे आपको देखने को। बम्परों में ही चेंज किया गया है, जो कि आपने देख ही लिया। और इसमें आपको interior में थोड़ा सा चेंजेस किया गया है, जो मैं आपको इस वीडियो में पूरा दिखाऊंगा। आगे भी देखेंगे वीडियो तो आप पूरा interior में देख लेंगे क्या-क्या चेंजेस किए गए हैं। चलिए बैक डोर खोल लेते हैं, बूट स्पेस देख लेते हैं कैसा बूट स्पेस आपको इसमें मिलता है। यहाँ आपको फ्यूल डोर और बैक डोर खोलने का ऑप्शन दिया गया है, तो हमने बैक डोर खोल लिया है।
तो इसमें आपको लगेज रूम लाइट दी गई है। कंपनी फिटेड है ये। स्पेयर व्हील आपको चौदह इंचज़ का ही दिया गया है, स्टील व्हील मिलता है। 378 लीटर का बूट स्पेस मिलेगा आपको इसमें। बूट स्पेस में कोई चेंजेस नहीं किए गए हैं। तो इसमें आपको 378 लीटर का बूट स्पेस मिलेगा। चलते हैं रियर डोर के interior में। इनसाइड हैंडल क्रोम पे दिए गए हैं। पावर विंडो बोतल रखने का स्पेस दिया गया है, साथ में स्पीकर। ये आपको interior देख रहे हैं आप रियर डोर का, जिसमें कि आपको आर्म रेस्ट दिया गया है। आर्म रेस्ट दो का फोल्डर के साथ आर्म रेस्ट मिलता है आपको इसमें। बीच कलर की अपोस्ट्री दी गई है, पूरी बीच कलर की मिलेगी। और रियर शीटों के हेड आपको एडजस्टेबल दिए गए हैं, अपने हेड के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। इनसाइड हैंडल क्रोम पे दिए गए हैं, cotton finish, power window, bottle रखने का स्पेस दिया गया है, साथ में स्पीकर। ग्रिप असिस्टेंट दिए गए हैं लेफ्ट राइट में। फ्रंट शीटों के हेड आपको एडजस्टेबल दिए गए हैं, अपनी हेड के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ स्पेस दिया गया है को ड्राइवर सीट के पीछे, ड्राइवर सीट के पीछे स्पेस नहीं मिलेगा। ये एसी वेंट्स देख रहे हैं आप, दिए गए हैं इसमें। और ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट भी दिया गया है। बहुत ही बढ़िया लेग रूम है, लेग रूम की प्रॉब्लम नहीं मिलेगी आपको, सीडान गाड़ी है। जैसा कि मैं रियर पैसेंजर सीट पे बैठा हूं तो मैं फ्रंट डैशबोर्ड की एक लुक दे देता हूं, कैसा लगता है आपको फ्रंट डैशबोर्ड देखने में। फ्रंट डैशबोर्ड आपको डुअल टोन में दिया गया है, ब्लैक एंड बीच। और यहाँ पे आपको चाइल्ड सेफ्टी लॉक भी दिया गया है रियर के दोनों ही डोरों पे चाइल्ड सेफ्टी लॉक मिलेगा, जैसे मैंने आपको बताया था। इनसाइड हैंडल क्रोम पे दिए गए हैं, देख ही रहे हैं आप। कॉटन फिनिश दी गई है, चारों डोर पावर विंडो दिए गए हैं इसमें। ऑटो के साथ लॉक अनलॉक कर सकते हैं, शीशों को लॉक कर सकते हैं, साइड मिरर को फोल्ड कर सकते हैं, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल दोनों फीचर्स दिए गए हैं इसमें। बोतल रखने का स्पेस दिया गया है, साथ में स्पीकर। ये ड्राइवर सीट देख रहे हैं जो कि इसमें हाइट एडजस्ट और बैक एडजस्ट दोनों फीचर्स दिए गए हैं इसमें। ड्राइवर सीट में हाइट एडजस्ट और बैक एडजस्ट। राइट साइड में आपको एसी वेंट्स दिए गए हैं और हेडलाइट लेवलिंग के स्विचेस दिए गए हैं। माइल्ड हाइब्रिड गाड़ी है तो उसका स्विच भी दिया गया है इसमें, ऑन ऑफ कर सकते हैं आप। बात करेंगे स्टीयरिंग व्हील की तो फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग दिया गया है। ऑडियो कंट्रोल्स दिए गए हैं स्टीयरिंग व्हील पे, फ़ोनी कंट्रोल्स दिए गए हैं, फ़ोन उठा सकते हैं, डिस्कनेक्ट कर सकते हैं, ब्लूटूथ भी कनेक्ट कर सकते हैं आप इसमें। और इसमें आपको S R S air bag है, इसका मोनोग्राम क्रोम फिनिश के साथ देख ही रहे हैं आप, स्टीयरिंग व्हील पे दिया गया है थ्री स्पोक व्हील के साथ।
और इसमें आपको राइट साइड में हेडलाइट के लेफ़्ट में वाइपर के कंट्रोल्स दिए गए हैं। टिल्ट स्टीयरिंग दिया गया है, जो कि अपनी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं आप स्टीयरिंग व्हील को अप एंड डाउन। की देख लेते हैं तो दोनों की देखिए इसमें रिमोट दी गई है। लॉक अनलॉक कर सकते हैं गाड़ी को सिंपली। इसमें आपको दोनों की रिमोट मिलती है। एल गाड़ी में आपको दोनों की सिंपल मिलेगी, रिमोट की नहीं मिलती एल का अगर आप लेते हैं तो। बात करेंगे एमआईडी की तो सिल्वर फिनिश दी गई है एमआईडी में। छोटी सी डिजिटल डिस्प्ले दी गई है जो आपको क्लॉक बताएगी, किलोमीटर बताएगी और फ्यूल बीच में शो हो जाएगा। छोटी सी डिजिटल डिस्प्ले जो दी गई है, कुछ वार्निंग लाइटें भी दी गई हैं इसमें। दो एसी वेंट्स दिए गए हैं इसमें हज़ार के स्विचेस के साथ और साथ में ही इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात करेंगे C D F M A M play कर सकते हैं। नोबो पे क्रोम फिनिश दी गई है। पुराना वाला ही इंफोटेनमेंट सिस्टम है ये, जो पहले मिलता था आपको। ये आपको एसी के कंट्रोल्स दिए गए हैं। नीचे आएँगे तो आपको यूएसबी ऑक्स के ऑप्शन ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट दिया गया है। दो कप होल्डर रखने का स्पेस मिलेगा आपको कंसोल पे। Five forward one reverse black piano finish के साथ दिया गया है। Gear lever hand brake lever chrome finish के साथ दिया गया है इसमें। को ड्राइवर साइड एक एस आर एस एयर बैग और मिलेगा। और यहाँ पे आपको ग्रे कलर की फिनिश दी गई है S R S air bag. ये आपका ग्लो बॉक्स जो बहुत ही बढ़िया स्पेसी है। इनसाइड हैंडल क्रोम पे दिए गए हैं। Cotton finish, power window, bottle रखने का स्पेस दिया गया है। साथ में स्पीकर, चार स्पीकर मिलते हैं आपको इसमें। टूटर नहीं मिलेंगे, टूटर आपको जेड एक्स आई गाड़ी में मिलते हैं। फ्रंट में आपको सनवाइज़र दिया गया है। Reading lamp, Bluetooth mic, I R V M day night दिया गया है इसमें। को driver side sun visor vanity mirror के साथ दिया गया है इसमें। ग्रिप असिस्टेंट, तो interior आपने देख लिया इसका पूरा, exterior भी देख लिया। चलते हैं इंजन रूम में, हुड खोल लेते हैं। खोलने का ऑप्शन ड्राइवर साइड डिलीवर यहाँ पे दिया गया है। हुड खोल लिया है हमने, चलेंगे इंजन रूम में। हुड के इनसाइड ये कवर दिया गया है जो कि इंजन की वाइब्रेशन को कंट्रोल करता है, जो कवर आप देख रहे हैं ये वाला कवर ब्लैक कलर का। और एबीएस इसका यहाँ पे दिया गया है, एंटी लॉक ब्रेक सिस्टम यानी एबीएस इंजन रूम में ही दिया गया है। और बात करेंगे अब फ्यूज़ बॉक्स, और यहाँ पे दिए गए हैं देखिए फ्यूज़ बॉक्स और बैटरी वगैरह सारी चीज़ें आपको इसमें मिल जाएगी देखने को इंजन रूम में ही। और बात करेंगे अब इसके इंजन की सीसी की, तो ग्यारह सौ सत्तानवे सीसी का इंजन दिया गया है इसमें।
प्रोटेक्टर भी दिया गया है इसमें, देख रहे हैं आप, इंजन के नीचे कैटलिक कन्वर्टर के नीचे देखेंगे तो आपको ये जो दिया गया है, ये प्रोटेक्टर है जो कि इंजन को आपको सेफ़ रखेगा आपके इंजन को। तो ये पहले नहीं मिलता था, अब आपको ये भी प्रोटेक्टर भी नई वाली डिज़ायर में दिया गया है। तो इसमें आपको 1.2 लीटर वीवीटी पेट्रोल इंजन दिया गया है, फोर सिलेंडर, ग्यारह सौ सत्तानवे सीसी का इंजन मिलेगा इसमें। बात करेंगे पावर की, 89 bhp की पावर मिलेगी आपको 6000 आरपीएम पे। अगर हम टॉर्क की बात करते हैं 113 एनएम की टॉर्क मिलेगी 4400 आरपीएम पे। सो फ्रेंड्स, ये था review Maruti Suzuki Dzire VXi facelift का जो हाल ही में लॉन्च हुई है, उसी का रिव्यू आपने देखा। ये रिव्यू अगर आपको अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कीजिए इस वीडियो को, और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। इस वीडियो को अगर फेसबुक पर देख रहे हैं ज़रूर फॉलो करें। तब तक के लिए सीट बेल्ट पहनिए, हेलमेट पहनिए, सुरक्षित चलिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।